उम्शान्ति, साकर मुरले से स्टोरी, एक बार एक तितली परमात्मा से मिलने के लिए बहुत प्यासी थी, अपने उत्सुकता लेकर वह एक विद्वान चग्या के पास चाती है, और कहती, मुझे इस दुख की दुन्या शोक वाटी का से दूर जाना है उस परमात्मा के पास चिडिया ने कहा, वहाँ उच्छी पहाडी पर एक बहुत बड़ा मंदीर है, कर सुब हम दोनों वहाँ चलेंगे, अगले दिन दोनों पहाडी पर उड़ना शुरू करते हैं चिडिया ने कहा, अब हम अश्रोक वाटी का में शारे हैं, तिदली ने कहा, वहाँ पर क्या होगा चिडिया ने कहा, हम जितना जितना परमात्मा को अपना सब कुछ इंशूर करते हैं, उस हिसाब से हमें वहाँ परद मिलता है जैसे सुदामा ने दो मुट्टी चावल परमात्मा को दिये, तो उसे महल मिलके और यदि राजा बनना है, तो अच्छी तरह पढ़ना पड़ेगा तिदली ने कहा, मैं एक बाप का पाट पक्का करने को तयार हूँ अब बताए, भगवान के क्या श्रीमत है चिडिया ने कहा, परमात्मा के डारेक्शन है, येर नो इविल, सी नो इविल, टॉक नो इविल तिदली ने कहा, ठीक है, फिर क्या मैं मंदिर में जा सकूंगे चिडिया ने कहा, बिल्कुल जा सकोगे जब तुम स्वपर कंट्रोल रख, परिवर्तन करोगी तब तुम हर रॉंग को राइट कर सकोंगी और फिर तुमें ये दुख सहने नहीं पड़ेंगे बल्कि तुमें मैसूस हूंगा, तुम तो एक बाप को प्रतिक्ष करने की निमित हो तितली खुश हो कर कहती है मैं दुर्ण संकल करती हूं कि आप में अपने विशिशताओं से परमात्मा को प्रतिक्ष करूंगी चिडिया और तितली उमंगुजसा से मंदिर पहच चाते हैं अच्छा, ओम शांति